अमित बात कर रहे थे नकुलनाथ से और नकुलनाथ ये कह रहे हैं, बड़ी खबर ये भी दे रहे हैं कि अगली सूची जो है वो दो तीन दिन में फिर दिखाई दे सकती है।
जी।
लेकिन हमारे साथ शायद हमारे दो सहयोगी जुड़ रहे हैं, अंचल सोन, अंचल जुड़ रहे हैं इस समय बिंद से, रीवा से, और साथ ही संतोष कृष्णाई जुड़ रहे हैं।
रीवा से। जी जी।
दोनों के साथ दो मेहमान हैं। अंचल, बात कीजिएगा, आपके साथ कौन है? और बहुत बड़ी बात ये कहा जा रहा है सुखिंदर सिंह मन्नू आपके साथ जुड़े, शायद पूर्व विधायक भी रहे हैं। और यदि हम देख रहे हैं तो बिंद की जो मेरे सामने सूची है उसमें करीब सत्रह अठारह सीटें घोषित हो गई है, यानी अभी भी बहुत कुछ बचा है। लेकिन जो, जो तमाम सारी सीटें आप देख रहे हैं उन पर क्या आपकी प्रतिक्रिया है, और दूसरा आपके साथ जो मेहमान जुड़े उनसे भी पूछिएगा। अंचल।
जी बिल्कुल मनोज जी, देखिए बंसल न्यूज़ ने पहले ही जो संभावित सूची जारी की थी, आज जो रीवा जिले की अगर बात करें तो जिन सीटों के नाम घोषित हुए हैं उसमें एक त्योंथर को छोड़ दिया जाए तो बाकी लगभग वही वही नाम है जो बंसल न्यूज़ ने पहले मुहर लगाई थी। और अभी हमारे साथ मऊगंज से पूर्व विधायक सुखेन्द्र सिंह बन्ना जी हैं, जिन पर पार्टी ने तीसरी बार विश्वास जताया है, वो हमारे साथ में है। आज एक सौ चौवालीस लोगों की सूची आई है, कैसे देखते हैं आप, कितना परिवर्तन देख रहे हैं और क्या नतीजे देख रहे हैं आप आने वाले समय में?
सर्वप्रथम तो नवदुर्गन चल रहा है, इसके लिए मैं अपने क्षेत्रवासियों को, देशवासियों को, प्रदेशवासियों को, आप सबको मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं। माता रानी की कृपा हम सब पर, आप सब पर बनी रहे। साथ ही जहाँ तक आज कांग्रेस पार्टी ने बड़े ही मजबूती के साथ 144 लोगों को टिकट की लिस्ट जारी करी है, इसके लिए मैं अपने शीर्ष नेतृत्व खड़गे जी, माननीय राहुल गांधी जी, हमारे प्रदेश के नेतृत्व कमलनाथ जी, दिग्विजय सिंह जी, हम सबके नेता अजय सिंह जी, राहुल भैया एवं सभी वरिष्ठ नेताओं का और साथ ही मऊगंज के जनता जनार्दन जिन्होंने मेरे साथ लगभग पाँच साल हर दुख सुख में पूरी ताकत के साथ संघर्ष किया और आज इस मुकाम पर पहुंचाया, इसके लिए मैं अपनी ओर से बधाई देता हूं। आप जैसा कि पूछ रहे हैं तो निश्चित रूप से इस समय जब से कर्नाटक का चुनाव हुआ है और कर्नाटक का रिजल्ट आया है और ख़ास करके जब से हमारे देश के नेता राहुल गांधी जी ने सैंतीस सौ किलोमीटर की पदयात्रा करी और उसका परिणाम था कर्नाटक का रिजल्ट, और उसी तरीके से जो इन पांच राज्यों के चुनाव होने हैं, खासकर मध्य प्रदेश में जो आज 144 की सूची जारी हुई है, पार्टी ने बड़े ही सोच समझ करके और सर्वे के आधार पर टिकट दिया है और निश्चित रूप से इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोग जीतेंगे और मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी।
अंचल, सत्रह सीटें लगभग दिखाई दे रही है।
ये जो सूची आई है इसमें कहीं ना कहीं कुछ नाम ऐसे भी हैं जो लगातार अपने आप को संभावित उम्मीदवार बता रहे थे, उनका नाम नहीं है, तो आपको लगता है कहीं ना कहीं उनका विरोध भी, आक्रोश भी सामने आएगा या
और
देखिए स्वाभा देखिए स्वाभाविक है कि जिसको टिकट नहीं मिली है उनके मन में पीड़ा हो सकती है, लेकिन इस बार मैं समझता हूं कि अगर जिसको टिकट नहीं भी मिली है, पार्टी के वरिष्ठ नेता उनसे सबसे बात करेंगे और हर व्यक्ति इस समय जनता का रुख देख करके, जनता जो चाहती है, जनता के रुख को देखते हुए हमारे कांग्रेस के जिनको टिकट नहीं मिली है वो पार्टी को जिताने का काम करेंगे, सहयोग करेंगे और सरकार बनाएंगे।
पार्टी इसको बैलेंस करेगी?
और जो मध्य प्रदेश में 20 सालों से मैं कह सकता हूं कि जो भ्रष्टाचार चल रहा था और भारतीय जनता पार्टी के नेता कार्यकर्ता फल और फूल रहे थे, उसको हटाने के लिए और जनता के हित में हमारे कांग्रेस के जितने भी नेता हैं छोटे बड़े सब।
विंध्य में कितनी सीटें देखते हैं आप कांग्रेस की, क्योंकि पिछली बार बत्तीस में से चौबीस सीटें ही रही थी।
देखिए, आप जानते हैं कि 2018 में कांग्रेस की सरकार बनी थी। कुछ कुछ परिस्थितियों में स्वाभाविक है कि विंध्य से कमजोरी हुई, कुछ कुछ अभी हमें कहना नहीं चाहिए कि क्या दिक्कतें थी, उस समय मैनेजमेंट का भी विषय था और कुछ कमियां भी, लेकिन इस बार मैं दावे के साथ कहता हूं कि जिस तरीके से 2013 में अगर 13 सीटें आई थी तो इस बार उससे दूना सीटें 23 में आएंगी, ऐसा हम सबको महसूस।
मऊगंज को नया जिला बनाया गया है, इससे कितना असर पड़ेगा, क्योंकि आपका आपकी विधानसभा उस मऊगंज जिले में आती है।
देखिए, आपको मालूम है कि मऊगंज की लड़ाई कोई मैं अकेले नहीं बल्कि मऊगंज की जनता जनार्दन ने भी मेरे साथ पूरे ताकत से लड़ा और सरकार कहीं न कहीं अंतिम समय में दबाव में आकर के जिले की घोषणा करी। उसमें भी उनका लक्ष्य था कि अगर हम जिला लास्ट में घोषित करेंगे और दबाव करेंगे तो निश्चित रूप से हमारे प्रत्याशी को फायदा, लेकिन मऊगंज की जनता समझ रही है, उनने खुद मेरे साथ लड़ा है और जनता पूरी तरह से कांग्रेस के साथ है, हमारे साथ है और इसका परिणाम आपको दिखे।
अंचल, अंचल एक बड़ा सवाल इस समय खासकर बिंद से दिखाई दे रहा है, यदि आवाज सुन पा रहे हैं तो मेरे ये सवाल कीजिएगा। एक तो सत्रह सीटें अभी दिखाई दे रही है बिंद की, दूसरी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी लगातार वहां से बढ़त ली है, पिछली बार बहुत अच्छा। केदार शुक्ला की चर्चा इन दिनों खूब चल रही है, तो क्या आने वाली सूची में जो सत्रह नाम दिखाई दे रहे हैं, अभी इकतीस तीस वहां से बन सकते हैं, बाकी जो प्रत्याशी है, तो क्या उसमें केदार शुक्ला का नाम भी होगा? और जो सत्रह प्रत्याशी घोषित किए गए हैं उनसे कितनी उम्मीद है, क्यों ऐसा लग रहा है मन्नू साहब को कि कुछ अलग है? एक अंतिम सवाल आप।
देखिए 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 मनोज जी, बिल्कुल मैं आपका सवाल ले, लेता हूं और मैं आपको बताऊं, सुखेन्द्र सिंह बन्ना जो कि जमीनी नेता कहलाते हैं मऊगंज के, लगातार जनता के बीच में इनका संघर्ष जारी रहा। अभी भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरीके से अपनी सीटें घोषित करी उसमें सीधी विधायक केदारनाथ शुक्ला का टिकट काटा है, तो क्या अगली सूची जब आएगी कांग्रेस की तो सीधी से केदार शुक्ला कांग्रेस के प्रत्याशी हो सकते हैं क्या?
देखिए, राष्ट्रीय स्तर के नेताओं का सवाल है, स्क्रीनिंग कमेटी का सवाल है और इसके बारे में मैं नहीं कह सकता और इसलिए मैं उस स्तर का नहीं हूँ, पर हम ये समझते हैं कि पार्टी सोच समझ करके ही निर्णय ले,
ये जो आज सत्रह घोषित हुए हैं नाम, उसमें आपको कितने जिताऊ नजर आ रहे हैं?
अधिक से अधिक लोग जीतेंगे।
तो मनोज जी, ये सुखेन्द्र सिंह बन्ना जी हैं, पिछली बार 2018 में जरूर चुनाव हारे थे, लेकिन ये जनता के बीच में अच्छी खासी पैठ मानी जाती है।
जी जी
मऊगंज के काफी लोकप्रिय और चर्चित नेता हैं, जमीन से जुड़े हुए नेता कहलाते हैं और चौबीसों घंटे ये जनता के बीच में रहते हैं और जनता के हित की लड़ाई लड़ते हैं। इनका मानना है कि कांग्रेस पार्टी इस बार जो परिवर्तन की बयार चल रही है तो कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश में कमलनाथ की अगुवाई में कांग्रेस पार्टी जो है अपनी सरकार बनाएगी। जी मनोज जी।
अंचल आपके पास लौटेंगे जया।